हेलो दोस्तों जेहिंद स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में तो दोस्तों हमारी जो वंदे भारा ट्रेने है इनका नेटवर्क लगतार इंडियान रिल्बे बढ़ा रही है ओ यहाँ पर निकल के सामने आता रहता है वंदे भारा ट्रेन के लिए और यहाँ पर ऐसे ही तीन रूट के बारे में आज मैं आपको बताने वाला हूँ जिन पर वंदे भारा ट्रेन चलने की जो गोसना है ओ यहाँ पर हो चुकी है और ए ट्रेने कब तक चलने वाली है इसके बारे में भी यहाँ पर सारी जानकार यह सामने आ चुकी है इसी के साथ दोस्तों हमारे देश में तीन वंदे भारा ट्रेनों का जो रूट है वो यहाँ पर और जुडने वाला है तो इसी के बारे में कम्पलीट डीटेल इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ तो ए वीडियो काफी ज़्यादा इंपोर्टेंट होने वाला है तो अभी सही वीडियो को लाइक करके और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिजे तो चलिए बढ़ने आज की इसे वीडियो के तरफ और सुरु करते हैं आज की इसे डीटेल वीडियो को तो दोस्तो हमारी जो चेयर कार वाली वंदे भारा ट्रेने है वो अभी तक हमारे देश में 34 रूट पर ओल रेडी चल रही है और इसकी जो संख्या है वे इंडिया रिल पे लगतार बढ़ा रही है और आने वाले मार्च 2024 सक 75 वंदे भारा ट्रेने हमारे पूरे देश में आपको देखेने को मिलेगी और इसको पर दोस्तों इंडिया रिल पे काफे ज़्यादा गंभीरता से काम भी कर रही है वहीं दोस्तों बात कर ले इने तीनों वंदे भारा ट्रेनों की कि कौन-कौन से रूट पर ये तीनों वंदे भारा ट्रेने चलने माली है तो इसके मारे में अब हम बात कर लेते है तो इसमें जो सबसे पहला रूट है वो है इंदोवर से जैपूर वाला और आपको तो पता ही है कि इंदोवर और जैपूर वाला जो रूट है वो पिछले साल से ही पेंडिंग पड़ा हुए है वंदे भारत के इंजिजार में लेगिन अभी तक इस रूट को वंदे भारत ट तो इंदोर से जैपूर का जो टोटल डिस्टेंस है वो लगबग 600 यानि कि 600 किलोमेटर के आसपास है और इसे 600 किलोमेटर के डिस्टेंस को कभर करने में अभी जितने भी ट्रेन इस रूट पर चलती है उनको 9 गंटे 35 मिनट से लेके 11 गंटे 50 मिनट यानि कि लगबग 12 गंट में लगबग इस रूट पर 2 गंटे का बच्चत आपको देखने को मिलेगा दो गंटे पहले आप इंदोर से जैपूर और जैपूर से इंदोर आ जा पाएंगे इंदोर से जैपूर के बीच में चलने माली हमारी वंदे भारा ट्रेन में आपको 8 कोच वाला रैक देखने को काफी ज्यादा बूस्ट मिलेगा क्योंकि आपको तो पता ही है कि जैपूर में बड़ी संख्या में जो सैलानी है वो सालों भर पहुंचते हैं इसे के साथ इंदोर भी यहां पर पीछे नहीं है इंदोर में भी बड़ी संख्या में जो सैलानी है वो देखने को मिलते हैं औ तो दूसरा रूट है इंदोर से भिलवाडा वाला और जैसे कि आप सबको पता होगा कि इंदोर भिलवाडा रूट भी वंदे भारा ट्रेन के लिए काफी ज़्यादा डिमांडेबल रूट है और लगतार इस रूट पर वंदे भारा की जो डिमांड है वो पिछले कई महीनो से बनी हुई है वहीं दोस्तों इंदोर भिलवारा रूट के बाड़े में हम थोड़ा सा डीटेल में बात करें तो इंदोर से भिलवारा का जो टोटल डिस्टेंस है वो लगबग 362 किलोमीटर है यानि कि यहाँ पर डिस्टेंस कुछ जादन नहीं है लेकिन यह वंदे भारा ट्रेन के लिए डिमांडेबल रूट होगा क्योंकि लंबे समय से इस रूट के जो लोग है उनके दुवारा वंदे भारा की जो डिमांड है वो लगतार मिनिस्टी ओप रेलबे तक लोगों ने पहुचाई है वहीं बात करने इस रूट पर चल रही ट्रेनों की तो इसे 362 किलोमेटर के डिस्टेंस को कभर करने में अभी जितने मिट्रेन इस रूट पर चला करती है उनको लगबग 6 गंटे 40 मिनेट से लेके 7 गंटे तक का जो ट्रेबल टाइम है ओ यहाँ पर लग जा हमाली हमारी वंदे भारा ट्रेन में शुरुवात में तो आपको आठ कुछ वाला राय एक देखने को मिलेगा और रे ट्रेन सफता में 6 दिन चलेगी बाकी एक दिन इसका मेंटेनेस होगा इस रूट पर दोस्तों जो MPS है यानि कि मैक्सिमाम पर मिसिमल स्पीड वो कितना ह रूट पर भी हमारी वंदे भारा ट्रेन की जो घोसना है वो यहाँ पर हमें देखने को मिल गई है फिलाल दोस्तों बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं तीसरे रूट की तो तीसरा रूट है इंदोर से सूरत वाला और इसके बार में आप से बात किया है और इंदोर से सू 65 किलोमेटर और इस 565 किलोमेटर के डिस्टेंस को कभर करने में अभी जितने भी ट्रेन इस रूट पर चला करती है उनको लगबग 8 गंटे 38 मिनट से लेके 9 गंटे 17 मिनट तक का जो ट्रेवल टाइम है वो यहाँ पर लग जाता है वहीं दोस्तों हमारी वंदे भारा ट्रे वाली वंदे भारा ट्रेन वाया उधना वाला रूट लेगी और इंदोर सुरत वंदे भारा ट्रेन में शुरुवात में तो आपको आठ कोंच वाला रायक देखने को मिलेगा लेकिन बाद में पैसेंजर रिस्पॉंस को देखते हुए इसकी कोंच का जो संक्या है वो भी इंडिये रेल बे बढ़ा सकती है लेकिन शुरुवात में इस ट्रेन में आपको आठ कोंच ही देखने को मिलेगा एटरेन सप्ता में छे दिन चले कि बाकी एक दिन इसका मेंटेनेस होने वाला है और दोस्तों इन्हें तीनों रूट में कॉमन बात यह है कि ये तीनों इस यह की तरप से इंडोर से जापूर इंडcarbon से भिलवाडा और इंडोर से सूरत के लिए लंके समय से वंदे भारत की जो मांग है ओं मिनिस्टि ओफ रेल बे तक लोगों ने पहुचाई है और सायद इसी को देखते हुए मिनिस्टि ओफ रेल बै ने इंडोर से ये तीनो अलग अलग सहर को जोड़ने वाली वंदे भारा ट्रेन को चलाने के लिए काफी, ज्यादा गंभीर है, वहीं दोस्तों बात कर लें इन्हें 3 वंदे भारा ट्रेनों की, तो इन 3 ट्रेनों को लेकर, जैसा कि रिपोर्ट से हमें पता चला है, कि इन 3 परपोजल बना कर रेलभे आईशेप चन्नाई में कर देगी, दैन रैक इंदोर पहुचेगा, और उसके बाद जो ट्रायल रन का प्रकिरिया है, वह आप सभी को देखने को मिलेगा, वहीं दोस्तों बात कर ले कि क्या है ट्रेने एक साथ ही लॉंच होने वाली है, तो इसमें दोस्तों अभी कुछ भी क तो इंडिया रैल पे धीरे धीरे करके उन्द सभी रूट को ही वंदे भारा ट्रेन से जोड़ना चाता है, तो यहाँ पर एक साथी इंदोर को ये तीनो वंदे भारा ट्रेने देना, ये अपने आपने कोई भी सेंस नहीं बन दी है, इसलिए बारी बारी करके इंदोर को य तीनो वंदे भारा ट्रेने मिलेगी, वहीं बात कर लए इसके इनोगरसन डेट की, कि ए ट्रेने कब तक हमें देखने हुमिल जाएगी, तो इन्हे तीनो वंदे भारा ट्रेन को आने वाले बिधान सभा चुनाओ से पहले इंडिया रेल बे इंटर्डिउस कर सकती है, यानि इसलिए इसमें पॉलिटिकल रीजन भी है, खेर इसके बारे मैं ज़्यादा कुछ बात नहीं करूँगा, लेकिन दोस्तों इंदोर वासियों के लिए कापी बड़ी खुसकबरी है, कि इन्हें तीनों वंदे भारा ट्रेनों का जो घोसना है, वो यहाँ पर हो चुका है, और इंदोर को एक साथी तीन वंदे भारा ट्रेने, इंडिया रेलबे एजे तोफा दे दिया है, और इन्हें तीनों वंदे भारा ट्रेनों के जो घोसना है, वो दिवाली से जेस्ट पहले की गई है, तो इसे आप दिवाली गिफ्ट भी इंदोर वासियों के लिए मान सकते है और इन दोर वाले जो भी वीडियो को देख रहे हैं तो यार आप लोग जम कर इस वीडियो को सेर जरूर करना क्योंकि आप सभी को एक साथ मिल चुकी है तीन वंदे भारा ट्रेने आलागि दोस्तों चेयर कार वंदे भारा ट्रेन के साथ-साथ इंटियार एल बे अभी वंद साथारन ट्रेन के दो ट्रैल रन भी हो गए हैं वहीं दोस्तों बात कर ले हमारी चेयर कार वाली वंदे भारा ट्रेनों की तो इनका भी नेटवर्क लगतार बढ़ाने के लिए इंटियार एल बे अपनी तरब से पूरी कोसिज करने में लगी है लेकिन यहापर टोटली ची से बड़ा प्रोब्लम एह है कि अभी हमारी जो चेयर कार वाली वंदे भारा ट्रेने है वो आईसे अप के आलामा किसी भी कोच फेक्टरी में नहीं बनती है इसलिए टोटल प्रेसर पड़ता है आईसे अप के उपर और किसी भी कोच फेक्टरी का एक लिमिट होता है जिसे अब केसरिया वंदे भारा ट्रेन हमारे देश में नहीं चलेगी तो देखिए इसको लेकर इंटिया डेल बे तो कुछ भी ऑफिसली अपना जो बेयान है वो पबली के सामने नहीं रखी है कि ए ट्रेन फ्यूचर में आने वाली है या फिर नहीं तो ऐसा हम नहीं कह सकते है क कि हमारी जो केसरिया वंदे भारा ट्रेन है वो हमें फ्यूचर में देखने को नहीं मिलेगी और बेसली ये फ्यूचर में आ सकती है और जो हमारी केसरिया वंदे भारा ट्रेन थी इसको लोगों ने भी काफी ज्यादा पसंद किया इसके हम कलर थीम को देख ले या फिर सार कोई भी confirmation आता है तो आपको सबसे पहले बताने की कोशिज करूँगा और आपने हैं तक इस वीडियो को देख लिए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जुरूर करिएगा बागी मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में तब तक लिए जय ही जय भारत